कोरिया जिली के अंतरगत आने वाले वेकुंचपूर रूड रेलवे स्टेशन के रेलवे टिकेट काउंटर में बैठे कलर्क के द्वारा टिकेट कैंसिल कराने आये गराहकों को गाली देने और उसे अभधर वेभार करने का मामला सामने आया है दरसल इस विशे पर गराहक ने बताया कि 28 नुवंबर की शाम 5 वजे मैंने टिकेट कैंसिल के लिए आवेदन लगाया और टिकेट काउंटर में बैठे कलर्क की द्वारा 45 मिनट से गलत पासवर्ट डाला जा रहा था पासवर्ट गलत होने के कारण लोगिन नहीं हो पा रहा था पर किसी तरह लोगिन हुआ वही जब रिफंड आया तब उनके 1350 रुपए आने के बाद भी वह बोल रहे थे कि आपका रिफंड जीरो आ रहा है और रिफंड देने से इंकार किया वही जब इसके शिकायत अंबिकापूर में की तो वहां के इंस्पेक्टर ने बताया कि आपका रिफंड वापस करवाएंगे हलाकि टिकेट कैंसिल कराने आए ग्रह का कहना है कि टिकेट काउंटर पर बैठे व्यक्ति पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए ताकि मुझे मेरा रिफंड मिल जा लेकिन इसको भी चीनने की कोर्सिस कर रहे थे ताकि जो एविदेंस है उसको मिटा सके है इतने एंगर थी है मतलब कि इसको लेके फार दिया जा है ताकि इनका रिफंड ना मिले हमने पैसा पे किया हमारा पुरूफ है हमको टिकेट मिलना चीए च्छे तो फिर क्यों नहीं मिलना क्या क्या ते इने रहे है क्या ट्रिंक कि हो सकता है पीए है यह जाए है यह जाए इनका आपको अब कर दिया हूँ